हेलो फ्रेंद्स में आपका स्वागत है आज देखिया में नड्डू कुपाल जी की यह वूल से ड्रेस बनाएंगे ड्रेस है कि कितनी प्यारी बनी है इस तरह से इसका पैटरन है यह घूमता जाता है बहुत से मेरे सब्सक्राइबर है जिनकी डिपांड है कि मैं एक ही कलर की से बना ले और चोली की किनारी पर पिंक कलर से बना ले तो यह आपकी एक कलर की ड्रेस हो जाएगी और असान भी बहुत है जैसे मैंने यहां पर देखिए चार और पांच का घेरा है तो चार और पांच का जैसे मैंने घेरे के चोली के बाद घेरा स्टार्ट किया है इसी त उन सब वीडियो को मैंने लड़ू गुपाल जा की वूलन ड्रेसिस की प्ले लिस्ट है उसमें सब आपको चोली मिलेगी उसमें बहुत सारी वीडियो से हैं 185, 180 के करीब वहां पर मैंने लड़ू कुपाल जा की ड्रेसिस भी अपलोड गी है और चोली भी है तो वहां से आएंगे तब भी सेम बनेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो यहां पर देखे मेरे पास पांच नमब लड़ी कुपाल जाएंगे ड्रेस की चोली के लास्ट में देखे मेरे पास 25 कोशे है 25 जिसमें से 24 कोशे मैं यूज करूंगी ड्रेस का घेरा बनाने के लिए यह सेंट दो फार और पांच का घेरा सेम बनेगा तो अब देखिए यहां पर चोली को जोन करके हम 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 होल वाली साइट आगे यहां से धिरा स्टार्ट करेंगे यहां पर हम तिखिए मैं Rain लेनी है एक मैंने ली है यह दो और जे तीन तीन जेन लेकर इसी क्वैन में जहां हमने join किया हैं, यहीं पर हम पहला double crochet करेंगे, यह जो हमने 3 की chain ली है, इसको हम 1 double crochet मानते हैं, तो इस chain में यह 2 मेरे double crochet count होंगे, फिर next में 2 बनाएंगे, 1 बनाया, एक और, फिर next में 2 बनाएं, 1, 1 बनाएंगे, एक और, round को इसी तो आप देखे यहां पर थर्ड चेन में slip stitch से round को join किया एक chain ली एक chain लेकर हमने front post करना है यह जो हमारी तीन की chain है इसको हमने पहला front post बनाना है तो एक chain लेकर धागा लिया मैंने यहां से इस तरह से उठाया यह यह निकाल दिये फिर two-ως एक है तो यह हमने first post किया है पहले वाली तीन की chain करूपर अब second जो है वह डबल कोशय बनाना है धाग लिया इसी chain के साथ वले hole में यहां पर हमने डबल कोशय क्या है एक front post एक double κोशह बत्रों यह इन की chain के उपर हमारा front post आ गया, next जो हमारा double crochet है, इसके उपर हमने chain में बनाना था, लेकिन हमने इसके साथ बना दिया, अब हमने धागा लिया, अब इसको हमने छोड़ देना है, next में front post करेंगे, front post, इसी के साथ hole में यहाँ पर double crochet, फिर देखिए इस वाले stitch के उपर कुछ नहीं बनेगा, फिर next वाले क्यूपर बनेगा, इससे देख ले, front post, इसी के साथ hole में double crochet, front post, और double crochet, देखिए, front post, फिर इसी के साथ, double crochet, तो round को इसी तरह से हमने complete करना है, देखिए, complete कर लिया, मैंने round, round को join करना है, last में देखिए, हमने front post किया, फिर हमने इसके center में double crochet बनाया, और यह जो हमारा front post है, इसकी chain है, जो, इसकी chain में मैंने slip stitch में से join किया, तो अब आप count कर ले, देखिए, चोली के last में मैंने 24 double crochet use किया है, घेर बनाने के लिए, first round में हमने double किये थे, तो 48 होगे, 48, अब यह second round है, इसमें भी हमने 48 रखे हैं, count कर ले आप, और count कर ले साथ में, यह जितने हमारी front post है, उतनी हमारी कलियां भी रहेंगी, तो यह देखिए, यह एक, दो-दो को count करें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, देरा, चोगा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उननिस, बीस, इकिस, बाईस, तईस, चोविस, तो 48, यहां पर थे, 48 का हाफ होता है, चोविस, तो 24 मारी कलिया बनी, तो मतलब, फर्स्ट में भी, हमारी बास 48 है, और सेकिंड में भी 48 है, 48, अब हम increase करेंगे, दो रो में हमने same रखे हैं, एक, एक chain लेनी है, जब भी हमने round start करना है, एक chain लेकर, धागा लेकर, यह जो हमा यह एक chain है, जो हम शुरू में लेते हैं, जो अभी यह मैंने ली है, तो इसे मैंने छोड़ दिया, एक chain को सिरफ front post को इस तरह से उठाया, यहां पर मैंने front post किया, इसके बाद धागा लिया, यहां पर अब हमने दो बनाने है, लेकिन इस बार हमने एक chain भी लेनी है, एक chain ल लिया, front post किया, उसके बाद एक chain ली, फिर यहां पर front post के साथ वले stitch में ही हमने हर भर बनाना होता है, एक double crochet एक और, फिर दिखिये, इसके बाद हमने next front post को लिया, front post किया, एक chain ली, और इसी के साथ हमने दो बनाए double crochet, डबल कोशिय जब भी हम बनाते हैं, normal size के बनाते हैं, लेकिन जब हम front post को बनाएंगे, तो उसे थोड़ा सा हम stitch को लंबा रखेंगे, क्योंकि front post में हम stitch को नीचे से उठाते हैं, इसके बाद एक chain ली, तो round को complete करेंगे, front post के बाद एक chain लेंगे इस round में, यहां front post के साथ second round में, एक front post, एक double crochet था, अब एक front post, दो double crochet हैं, center में chain थी है, round complete कर ले, round देखे, complete कर लिए, एएक front post, एक chain, दो double crochet इसी तरह सी यह बनाया है, round को हमने first जो front post है, उसकी chain में हमने join करना है, यह front post की chain है, इस chain में हमने slip stitch से join किया, फिर से उसी तरह से round स्टार्ट करेंगे, एक chain ली, हर बार हमने round इसी तरह से start करना है, इसी तरह से join करना है एक chain लेनी है धगा लींखा को उठाना है साथ में उन्यिण नीचे chain है इसे नहीं लेंगे कि मैं फरन्ट पोस्ट को लिया यह थोड़ा सा सुम्हारा stitch छोटा है पहला यहां से छोटा नहीं होना चाहिए थोड़ा से इस तरह क्हींच ले नहीं तो यहां पर में खिंचावा जाएगा से इसके बाद एक चेंटी और हर राउंड में इसके वाद जितने वी हमने वाउंड बनाने है에 निया है कि यह जितने वे फ्रेंट फोस्ट है यहांपर पर हम दो डबल कुश्य करेंगे एक बनाया सेम राउंड रिपेट करेंगे इसके बाद देखिए फिर फ्रेंट पोस्ट के उपर फ्रंट पोस्ट किया है एक चेंड ली इसी के साथ दो डबल कुश्य किये एक और दो तो देखिए नेक्स्ट फ्रेंट पोस्ट को लिया है एक चेन ली फिर यहां पर दो डबल कुशिय किये तो राउंड को कम्प्लीट करेंगे सेम हमने जो एक दो तीन थर्ड राउंड जो बनाया था सेम हमने फॉर्थ यूसी तरह से बनेगा और राउंड को देखिए जोईन करेंगे उसी तरह से यह जो हमारा फ्रेंट पोस्ट है इसकी चेन है यह इसकी चेन में स्लिप स्टिच से जोईन करना है इस तरह से एक चेन ली और यह चेन भी हम ज्यादा टाइट नहीं लेते पहले वाली धाका लिया फ्रेंट पोस्ट के उ यहां पर तीन बनेंगे, front post के बाद एक chain ली, यहां पर तीन double crochet बनाएंगे, एक दो तीन फिर देखिए next front post को लिया एक chain ली फिर यहां पर तीन double crochet करने है double crochet मैंने आपको बताया normal size के करेंगे, ना बड़े ना छोटे, लेकिन जो front post है उसको हमने थोड़ा सा, इस तरह से stitch को बड़ा करके बनाना है नहीं तो वहां से dress में खिंचाव आएगा, तीन हमने double crochet बनाने है तो इसी तरह से आगे यह बनता जाएगा dress देखिए इसी तरह से complete होगी मैं आपको complete करके दिखाती हूँ यहां पर देखिए यह दो बार, अब तीन बार हमने जो double crochet लिया है यहां पर दो double crochet लिये है Frenn Post के साथ यहां पर भी, अब हमने front post के साथ 3 लिए है Next में भी 3 लेंगे, फिर 4 लेंगे, फिर 4 लेंगे, फिर 5 फिर 5 तो मैं आपको बना कि दिखार दी तो ड्रेस का गेरह देखिए मैंने complete कर लिया है अभी तक जो मैंने total round बनाई है, 10 बनाई है, 10 और यह देखिए यहां पर देखिए फ्रेंट पोस्ट के साथ दो डबल कोशिय हैं यहां पर भी फ्रेंट पोस्ट के साथ दो हैं फिर फ्रेंट पोस्ट के साथ तीन है फिर फ्रेंट पोस्ट के साथ तीन है फिर फ्रेंट पोस्ट के साथ चार है और यहां पर भी चार है फिर एक तो तीन चार पांच डवल कुशिए है और लास्ट में भी देखिये, फ्रेंट पोस्त के साथ एक तो सेम जैसे ये 5 है तो एक राउंड उसके उपर मैंने रिपीट किया है, चार के उपर चार पांच के उपर पांच तो आप देखिए इसके आगे हमने किस तरह से बनाना है लास्ट राउंड मैंने किनारी का बनाया है यहां पर देखिए मैंने जॉइन किया यह चेन में फ्रंट पोस्ट की चेन में जॉइन किया है इसके बाद देखिए एक चेन ली फंदे को ऐसे बढ़ा किया धागा लिया इसी front post की chain में जहां पर join किया है एक बार धागा लेकर ये दो बार और ये तीन बार हमने फंदा निकाला इस फंदे को छोड़ देंगे लास्ट वले को बाकी साले निकाल दिया फिर दो से एक किया इसके बाद देखिए एक और दो चेहली धागा लिया अब इसके बाद देखिए हमारे पास पांच डबल कुशी है पांचों के उपर हमने इस तरह से पफ बनाना है और जो पफ है वो मैंने यहां पर chain में नहीं बन प्रिंगे फिर दागा लपेता इसके उपर जो अब हमने धागा लपेता इसके उपर फिंगा रखेंगे तांकि यह चोटे नहों जाए सटीक फिर यहीं पर हमने दो बहारा बनाया दो बार फिर धागा लिया फिंगर रखेंगे इस तरह से तीन बार धागा घुमाकर मैंने फॉपफ बनाया यह 2 रहें कर दो से की फिर 1 और 2 चेन लिए पिर देखें यह जो मारी चेन है इसके नीचे जो स्पेस दिखती है वहाँ पर बनाएंगे एक बार दो बार अगर आप यह फिंगर नहीं रखेंगे तो यह आपके स्टिच छोटे बड़े हो जाएंगे और दो चेन फिर देखें यहां पर हमने चेन में नहीं यहां नीचे बनाया एक दो कि तीन एक और दो बार जाइन ली पिर नेक्स्ट में जाओ नहीं नीचे जो स्पेस है वहां पर तीन भर धाका गुमाएंगे यह मिंगर रखने का मतलब होता है इसको यहाँ पर हमने पकड़ लिया ताकि यह चोटे ना हो फंदे इस तरह से एक और दो चैन ली यह लास्ट है हमारा डबल कोशिय है इसकी यहाँ पर स्पेस में हमने बनाया एक दो कि इस तरह से इसके बाद दिएखें एक दौ तीन चेन लिया है यहाँ दो दो लिये थैए अब मैंने तीन लिये हैं तो अब तीन लेकर यह सारा हम कली को skip करेंगे next यह यह हमारा फ्रेंट कोस्ट है यहां पर बनाएंगे दhouse से दीन बार हमने धागा लेकर पफ बनाया है, दो चेन लिए, फिर इसके बाल पांच डबल कोशिय है, यह हमारी पहला जो डबल कोशिय है, उसकी चेन में नहीं, नीचे जो स्पेस है, वहाँ पर बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर हमने दो चेन लिए, यहाँ पर बनाएंगे, यह फंदे को बड़ा रखेंगे, दो, तीन, एक और दो चेन, इसी तरह से हमने सारा बनाकर कंप्लीट करना है, यह राउंड, यहाँ पर हम दो चेन लेते हैं, यह देखिए, दो चेन लिए, देखिए, यहाँ पर हम तीन लेंगे, लास्ट में, यह देखिए, यह हमने दो दो चेन लेकर पफ बन आते जाना है तो यहां तक मैंने बना लिया पांच हमारे डवर कोशिय थे पांचों के उपर पांच बना लिए यह दिखिए और एक हमने फ्रंट पोस्ट के उपर बनाया दो दो चेन लिए अब हमने यहां पर जब एक कली से दूसरी कली में जाएंगे तब तीन चेन लेंगे तो अब यह हमने सारी कली skip करनी है फिर यहां पर बनाएंगे front post के उपर वाली chain में और एक बात आप यहां पर ध्यान रखें इसी तरह से यारूट बनना है यहां से देखिए हमारी front post की row turn लेती है तो जैसे जैसे हम dress का घेरा बढ़ा करते जाते हैं यह जो front post की length है यह भी थोड़ी बढ़ती जाएगी उपर जाकर देखिए मैंने यह बड़े बड़े front post लिये हैं पहले से भी तो अब मैं आपको घेरा complete करके दिखाते हूँ तो round देखिए complete हो गया अब किनारी बनाएंगे तो एक मैंने अब छोट छोटी लात में किनारी बनानी है बहुत सारे में subscriber है जिनका कहना है कि मैं एक ही color की dress बताओ तो अभी जो मैं किनारी बनाओंगी यहां पर तो वो भी आप pink color से बना ले तो यह आपके एक color की dress हो जाएगे लेकिन यहां पर देखिए मैंने sky color में किनारी बनानी है यहां पर हमने join किया यह जो हमारे पास stitch है इसकी यह जो बड़ी chain है यहां पर slip stitch से join किया इसके बाद एक बार हम यहां पर और बनाएंगे slip stitch तो अब मैं sky color start करूंगे hole में हमने slip stitch किया एक chain ली यहां पर हमने पहला single crochet किया single crochet बनाया उसके बाद एक दो तीन chain ली है इसी hole में फिर से single crochet किया मतलब एक hole में मैंने दो single crochet किये हैं अब देखिए next में single crochet किया एक दो तीन chain ली है इसी में फिर से single crochet किया है फिर next में जाएंगे single crochet बनाया एक दो तीन chain ली है फिर से single crochet किया है फिर next में गए एक दो तीन chain ली है तो यह आपकी यहां पर च्वाइस है pink से भी बना सकते हैं एक दो तीन चेन लिए और यहां पर मैंने सिंगल कुश्य किया अब इसके बाद देखिए एक चेन ली लास्ट होल में हमने बना लिया एक चेन लेकर अब हमने इसको जोईन करना है यह जो हमने सेंटर में पूरी कली छोड़ दी थी तो पांच है मेरे पाद यहां पर सेंटर जो थर्ड है उसको लिया साथ में यह जो हमारे पास पिंक चेन है इसको भी साथ में लेंगे इस तरह से यहां पर मैंने सिंगल कुश्य किया इसके बाद एक चेन फिर से लिए फिर हम यह होल में जाएंगे पफ के बाद सिंगल कुश्या तीन चेन सिंगल कुश्या फिर सिंगल कुश्या तीन चेन सिंगल कुश्या फिर देखें सिंगल कुश्या तीन चेन दिये सिंगल कुश्या किया नेक्स्ट में सिंगल कुश्या तीन चेन बनाएं फिर सिंगल कुश्या किया single crochet 3 chain single crochet अब इसके बाद हमने एक chain ली एक chain लेकर यह center लेगे और साथ में इसे भी लेंगे यह लिए यह लिए यह लिए और यहां पर मैंने फिर से single crochet किया फिर एक chain ली इसके बाद फिर यह puff के बाद जो hole है वहां पर बनाएंगे round को इसी तरह से हम complete करेंगे round को देखिए join करेंगे यह last जो हमारा puff है इसके पहले मैंने बना लिया इसके बाद यहाँ पर हमने एक chain लेनी है पहले एक chain लेकर यहाँ पर हमने single crochet किया उसके बाद फिर से एक chain ली यह जो पहला हमारा single crochet है इसकी chain में slip stitch से round को join किया एक chain लेंगे धगा काट देंगे तो round देखिए complete कर लिया मैंने चोली की किनारी देखिए वो भी मैंने बना दी है बहुत ही easy dress है आप इसे एक color या दो color किसी में भी बना सकते हैं एक में बनानी है तो यह जो side वाली किनारी है यह भी आप pink से बना ले और आप इसे बाकी numbers में भी असानी से बना सकते हैं जैसे मैंने यहां पर start किया है इसी तरह से 2-3 में start करना है इसी तरह से 6-7 में start करना है और जो बाकी numbers की चोली है वो मेरे channel पर पहले से upload है woolen dresses के नाम से लेड़ कुपाल जी की woolen dresses के नाम से मैंने एक playlist बनाई है उसमें आपको सबी size की चोली मिल जाएगी जिस भी size में बनाना चाते हैं ड्रेस को बना सकते हैं घेरे के बाद चोली बनाने के बाद इसी तरह से हमने घेरा start करना है बाकी numbers में भी वीडियो पसंद आए तो like, share और subscribe करें थैंक यू